सब्सक्राइब कीजिए हमारे LOOM SHED चैनल को और साथ में दबाइए बेल आइकन को।
हेलो दोस्तों नमस्कार। आज हम सीखेंगे filling के बारे में कुछ जानकारी, लेकिन इससे पहले यह जानना ज़रूरी हो जाता है कि हमारा filling पहुंचता कैसे है, कौन कैसे काम करता है, उसके बारे में हमको जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है। जब तक हमको यह नहीं मालूम होगा कि हमारा मेन नोजल से धागा पहुंचता है या रिले वाल्व की वजह से पहुंचता है, ये जानना हमको बहुत ज़रूरी होता है, तभी आप filling के बारे में काफ़ी कुछ समझ पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले मैं बोलना चाहूँगा कि यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही इन्फॉर्मेशन पाने के लिए, ताकि आपको LOOM SHED से संबंधित इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं कि जैसे ये हमारा जो होता है ये सेटिंग की कुछ फार्मूला होता है, तो इसके बारे में हम जान लेते हैं कि ये कैसे होता है। तो मैं एकदम सिंपल भाषा में समझाऊंगा कि हमको दौड़ना कब है। तो हमको दौड़ना यहाँ से जो ये टाइमिंग डाला जाता है, ये दौड़ने का टाइम डाला जाता है। हमको रुकना कब है, ये टाइमिंग डाला जाता है, जिसको आप अराइवल बोलते हो, इसको पिक स्टार्ट बोलते हो और इसको अराइवल बोलते हो, ठीक है ना। फिर हमको जो बीच में एनर्जी चाहिए लाने ले जाने के लिए, वो कौन सा काम करता है, तो ये जो मेन नोजल होता है ये काम करता है। ये इसका काम रहता है धागे को वहाँ तक पहुँचाना, ठीक है ना। और इसका काम रहता है धागे को टाइट करके रखना, इसका काम। तो चलिए इसी के बारे में हम थोड़ा डिटेल से समझते हैं। तो ये जानकारी आपको समझ में आ गई होगी कि हमको दौड़ना कब है, पहुंचना कब है, और इसके बीच में जब हमको एनर्जी लगेगी पहुंचाने का काम करेगा वो ये काम करेगा, और धागे को टाइट रखने का काम करेगा वो ये करेगा, ठीक है ना। तो हम चलो इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। तो जैसे ये हमारा कपड़ा हो गया, ठीक है ना। तो अब इसमें क्या रहता है कि आपने देखा होगा कि इसमें इस तरह से नोजल लगे रहते हैं, ये इस तरह से नोजल लगे रहते हैं। तो जब हमारा मेन नोजल इधर से धागे को फेंकता है तो हमारा क्या होता है, ये पहला वाला नोजल चालू हो जाता है। जब इसके पास धागा आएगा तो ये नोजल चालू हो जाएगा, और ये धागा जब इसके पास आएगा तो ये चालू हो जाएगा और ये बंद हो जाएगा। फिर इसके पास धागा आएगा तो ये चालू हो जाएगा, ये बंद हो जाएगा। यानी इसको ये टाइट करके रखेगा, शुरू का पोजीशन टाइट करके रखता है, ठीक है। जब ये धागा यहाँ तक आएगा तो ये चालू हो जाएगा और ये बंद हो जाएगा। जब धागा यहाँ आएगा तो ये चालू हो जाएगा और ये बंद हो जाएगा, ठीक है ना। जो पीछे से हमारा धक्का दे रहा है वो कौन दे रहा है, मेन नोजल दे रहा है, ठीक है ना। तो इस तरह से हमारा धागा पहुंचने का काम करता है। यहाँ तक जैसे धागा आगे बढ़ता जाएगा तो एक एक करके जो रिले वाला नोजल है वो चालू होता जाएगा और पीछे के जो नोजल बंद होते जाएंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से हमारे धागे को क्या करता है, ये जो नोजल होते हैं ये धागे को टाइट करने का काम करते हैं, ठीक है ना। और जो पीछे से धक्का देने का काम करता है वो मेन नोजल काम करता है, ठीक है ना। तो इस तरह से हमारा filling काम करता है। तो आशा करता हूँ कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी।
क्योंकि जब तक आपको बेसिक चीज़ें मालूम नहीं होगी तो आप filling को अच्छे से नहीं पकड़ सकते, समझ सकते। इसमें लगता है टाइम जो आप अच्छे से पकड़ सको। इसलिए मैं सोचता हूँ कि आपको सबसे पहले बेसिक चीज़ें समझा दूँ, इसके बाद मैं आपको filling को एकदम ए टू जेड अच्छे से समझाऊंगा, ताकि आपको कोई भी filling, कोई भी डैमेज, कोई भी क्वालिटी हो, आप आसानी से बगैर किसी से पूछे भी आप कर सकते हो। तो आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल कीजिए लाइक, सब्सक्राइब ऐसी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए, ताकि आपको LOOM SHED से संबंधित सभी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और।